Hello traders, welcome to Nifty technical. जैसा कि हमने बात की थी कल निफ्टी के रिगार्डिंग कि निफ्टी का जो एक लेवल है 9116 वो इम्पोर्टेंट लेवल है। तो आज देखते हैं, जिन्होंने, जिनको कल नहीं पता कि हम 9116 की क्या बात कर रहे हैं, वो कल की वीडियो देख सकते हैं। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहे हैं, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। चलिए फिर चलते हैं, नज़र मारते हैं आज निफ्टी ने क्या क्या किया और लेट्स सी. हमने कल बात की थी निफ्टी के 9116 के बारे में। लेट्स सी कि निफ्टी ने क्या किया। जैसा कि हमने Telegram channel में अपडेट किया था सुबह ट्रेडिंग के लिए, एक पहला हमारा सेल कॉल आया था, वो सेल कॉल हमने दिया था 9116 के नीचे। देखिए आज मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग दी अराउंड 9239 से आपकी 9160 तक, अराउंड 70-80 पॉइंट्स की gap up gap down opening थी। गैप डाउन ओपनिंग में हमेशा आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सेल आप बेशक करो या ना करो, अनटिल अनलेस रिवर्सल मत आए, रिवर्सल नहीं आता तब तक आपको बाइंग नहीं करनी है। 9116 के अराउंड इसने बॉटम बनाया, लेकिन हम बाय नहीं की हमने उधर, और हमने 9116 के नीचे सेलिंग डाल दी। जिन लोगों, जो लोग हमारे Telegram channel पे हैं वो उन्हें पता होगा कि हमने नाइन नाइन वन वन सिक्स के नीचे सेलिंग क्यों डाली है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि हमने सेलिंग क्यों डाली थी। मैंने आपको कल भी बताया था कि इनसाइड कैंडल स्ट्रॉन्ग पैटर्न है, यहाँ से रिट्रेस हुआ प्राइस और यहाँ पे गया, यहाँ पे हमने सेलिंग डाली और ये हमारा स्टॉप लॉस था। ओके, तो ये आपको हर जगह ही पैटर्न मिलेगा। बेशक आप जितनी मर्जी ट्रेड्स देख लीजिए आपने भी, आपको ये रिवर्सल अगर नहीं मिलता, क्योंकि रिट्रेसमेंट नॉर्मल है मार्केट में और रिट्रेसमेंट पे ट्रेड लेना बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन रिट्रेसमेंट में आपको हमेशा ट्रेंड का ध्यान रखना ही रखना पड़ेगा। तो लेट्स मूव अगेन। तो यहाँ पे हमारी, ये हमारी एक निफ्टी का मूव रहा था। अभी यहाँ पे हमारा एक ट्रेड और आया था, यहाँ इस लेवल के ऊपर, इस लेवल के ऊपर मैं आपको अभी दिखा देता हूँ छोटे टाइम फ्रेम में। अभी यहाँ से क्या है, निफ्टी हम वेट कर रहे थे, यहाँ से निफ्टी थोड़ी सी अगर नीचे जाती तो हम इसे बाय करते, क्योंकि ये हमारा एक पैटर्न है जिससे हम बाइंग पैटर्न बोलते हैं। तो रिवर्सल, उसे हम रिवर्सल मानते हैं। ये आपको अगले अगले कुछ ट्रेड्स में भी देखने को मिलेगा। तो अभी निफ्टी ने यहाँ पे जो लो बनाया इस एरिया में, वो nine one three eight, nine zero three eight, nine zero four three का लो बनाया और उसके बाद 9044 का सेकंड लो बनाया। तो अगर वो 5 पैसे, 10 पैसे या 15-20 पैसे पॉइंट से भी लो मारता तो हम वहाँ पे बाइंग कर सकते थे, वो रिवर्सल आ सकता है। ओके, Let's see कि हमने यहाँ कैसे बाय किया। जो इसका हाई था, आपको ये देखना है कि ट्रेंड मतलब एक साइड का ट्रेंड, जब तक डे का रेंज दूसरे ऑपोजिट साइड को नहीं टूटती है तो मतलब ट्रेंड का कोई मतलब नहीं है। जैसे यहाँ पे इसका जो हाई था one nine one six eight point ninety, तो हम चेक करते हैं वन मिनट में जाके कि हमने कैसे बाइंग की थी। एक्चुअली वो हम Telegram channel पे दे नहीं पाए, लेकिन मैं आपको ट्रेड दिखाऊंगा मैंने कौन से लेवल पे बाय किया था, क्यों किया था। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे आपको सेम चीज़ दिखेगी। अभी यहाँ पे आपका ये हाई है, आपका डे का हाई, और ये डे का हाई यहाँ पे आपका ये day high one one six nine, six one six one two six nine का। और जैसे ही इसने यहाँ पे आके ये एरिया पे बनाया तो यहाँ पे बाइंग तो आ चुकी है, लेकिन हम बैक कर रहे थे इसका रिट्रेसमेंट का। एक बार जब इसने रिट्रेसमेंट दी तो हमने इस स्टॉप लॉस से बाय कर लिया। Let me show you again, क्योंकि वो थोड़ा आपको दिखने दिखेगा नहीं शायद। Let me show you again, मैं आपको इसके साथ साथ दिखाता हूँ। ये यहाँ पे गया और ये निफ्टी ने लो बनाया और यहाँ से इसने ट्रेंड को अपसाइड को बदल दिया। तो हम ये स्टॉप लॉस के हिसाब से इसके ऊपर बाय कर सकते थे, लेकिन इस कैंडल पे नहीं कर सकते थे क्योंकि हमें नहीं पता ये थोड़ा सा भी ऊपर जाके दोबारा नीचे आ सकता है। तो हम वेट करेंगे इसके टूटने का। अगर हमें ये रिट्रेसमेंट मिलती है तो हम अगेन इसे बाय करेंगे इस एरिया में। ओके, अब इस एरिया में बाय करने का मतलब है कि आप उधर बाइंग कर रहे हैं। एक्चुअली मैं आपको दिखाता हूँ वहाँ पे हमने कितने पे बाइंग किया। वो ये एफ एट था, ये एफ थ्री में अगर आपको दिखेगा तो अभी ये इस, इस एरिया में जो आपका बाइंग बनी है वो चौदह बजे, चौदह बज के बीस मिनट, दो बीस के बाद आपकी बाइंग आई है। आपको जहाँ भी आपको रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल लगता है वहाँ पे आप बाय कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने बाय किया इस एरिया में, ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। Hold on, let me remove this. ये हमने बाय किया चौदह सोलह पे, this area चौदह सोलह पे हमने बाय किया। चौदह सोलह पे बाय करके हमने जो कंप्लीट किया वो निफ्टी का total seventy five, hold on, let me check again, hold on hold on, six eight, okay this one, चौदह सताईस, चौदह बीस पे हमारा बाइंग आई थी। ये हमारा पहला जो स्टॉप लॉस था वो हमने निकाला चौदह सोलह पे, सोलह पे, और उसके बाद जो हमारी बाइंग आई वो सेवेंटी नाइन पे, सेवेंटी नाइन पे बाइंग आई, सेवेंटी नाइन पॉइंट एटी और सेवेंटी नाइन पॉइंट एटी फाइव यहाँ पे बाइंग आई। उसके बाद यहाँ पे हमने थर्टी सिक्स पे निकाला, फिफ्टी सिक्सटी सिक्स पे निकाला, फिफ्टी सेवन और फिफ्टी फाइव पे। जो लास्ट हमारा ट्रेड था हमने टोटल क्वांटिटी जो एग्जिट की वो फिफ्टी सेवन पे एग्जिट कर दी टोटल क्वांटिटी। ओके, हम तीन से चार लॉट में काम करते हैं और बेसिकली आपको जैसा भी अपनी आरपीटी लगती है उसके अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हैं। जो हमारा पॉसिबल जो हाई हमने माना था वो अराउंड 1458 के अराउंड ही आ रहा था। और अगर हम चेक करेंगे हाई कहाँ पे पंच हुआ है, 1459 पे, 58 पे हमने हाई की एक्सपेक्टेशन की थी, 1458 पे हाई बजेगा और 1459 पे जो है डे का हाई बजा और हमने वहाँ से रिवर्सल किया, सॉरी रिवर्सल नहीं किया हमने, हमने वहाँ से जस्ट अपनी प्रॉफिट बुकिंग की, क्योंकि अभी जो आज है थोड़ा अभी पता नहीं कुछ न्यूज़ आने वाली है शायद पैकेज को लेके, क्योंकि काफ़ी दिन से तो ओवरनाइट थोड़ा अवॉइड कीजिए अगर ले जा सकते हैं पोजीशन। निफ्टी का हाल दिल्ली में अभी हम बात करेंगे कि निफ्टी की रेजिस्टेंस और सपोर्ट। निफ्टी की जो सपोर्ट है बेसिकली वो आने वाली है आपकी इस एरिया में। अभी ये सपोर्ट बन चुकी है निफ्टी की 9043 की, और जो निफ्टी की रेजिस्टेंस है वो अराउंड आपकी 9300 की है। और 9300 आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस की जगह पे आप बोल सकते हैं तो लेवल्स की तरह काम करेगा। अगर ये, और ये 9300 है, ये पूरे हफ्ते के लिए हमारा वैलिड रहेगा। मतलब ये बारह पाँच से लेके, ये ग्यारह पाँच से लेके हमारा पंद्रह पाँच तक, पंद्रह मई तक हमारा ये वैलिड रहने वाला है लेवल। इस पे अगर आपको कोई इनसाइड बार मिलती है ब्रेकआउट के बाद और इस लेवल के ऊपर हमें वो चीज़ चाहिए, अगर वो हमें मिलती है तो हम उसके अकॉर्डिंगली बाय सेल करेंगे। चेक करते हैं बैंक निफ्टी को। बैंक निफ्टी ने आज क्या किया, बैंक निफ्टी ने आज थोड़ी शार्प रिकवरी दिखाई as compare to Nifty. Okay, तो बैंक निफ्टी ने आज थोड़ी शार्प रिकवरी दिखाई और इसने एक हैमर बना रखा है। नेक्स्ट हमें अभी इधर से कोई रिवर्सल का साइन नहीं मिलता है हमें, क्योंकि अभी सिंगल कैंडल, मैं आपको कल भी बता रहा था कि सिंगल सोल कोई भी चीज़ चलती नहीं है मार्केट में। अगर आप यहाँ से देखें निफ्टी का और बैंक निफ्टी का, तो आपको एक चीज़ दिखेगी कि यहाँ से इसने डबल बॉटम किया इसने निफ्टी ने, और ये यहाँ से गई। और अभी हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं निफ्टी को और बैंक निफ्टी को, जो निफ्टी का बैंक निफ्टी का जो सपोर्ट जोन है, मेन सपोर्ट जोन, वो 18,300 का है, और जो रेजिस्टेंस है वो हमें अभी नहीं देखेंगे। बेसिकली यहाँ पे आपकी रेजिस्टेंस मिलती है आपको एक जगह पे 1969 दिस एरिया, ये आपका रेजिस्टेंस का लेवल है 19950। लेकिन वहाँ तक अभी इस, इस वीक में हम देखेंगे क्या करना चाहते हैं हम उधर जाके। पीएसयू बैंक्स पे हम बात करेंगे, क्योंकि अभी बैंक निफ्टी का कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं है, निफ्टी थोड़ी और क्लियर दिखती है हमें, बट बैंक निफ्टी का कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं है। लेट्स सी कि निफ्टी पीएसयू क्या करता है।
निफ्टी पीएसयू में एक छोटी सी रिकवरी आई है। स्टिल ये इन्वेस्टमेंट के लिए ठीक नहीं है, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में कल भी बात की थी कि निफ्टी पीएसयू अभी भी इन्वेस्टमेंट के लिए ठीक नहीं है। इसमें भी सेम चीज़ है, इसमें ये डबल बॉटम करके अगेन चली गई निफ्टी। आप डबल बॉटम डबल टॉप पे ध्यान रख लीजिए कि डबल बॉटम डबल टॉप आपको पकड़ने आने चाहिए, वो बेसिकली रिवर्सल आ सकता है उस चीज़ में मार्केट का। ओके, तो अभी हम चेक करते हैं अगेन निफ्टी का। निफ्टी का मैंने आपको बता दिया है, उसके रेजिस्टेंस लेवल बता दिया है। होल्ड ऑन, निफ्टी का रेजिस्टेंस लेवल आपका 9440 का रहेगा। बीच में एक और लेवल पड़ता है 9300 का। यहाँ पे हम बाइंग सेलिंग के अकॉर्डिंगली देखेंगे कि क्या हो सकता है इधर, क्योंकि आपको रोज़ मार्केट पैसा नहीं देगी, लेकिन जब देगी तो छप्पड़ फाड़ के देगी। और वो आपको एक्चुअल में देखना भी है, क्योंकि डेली डेली आप पैसा नहीं कमा सकते हैं। आप वेट कीजिए ट्रेड के आने का कि ट्रेड आपके पास आ रहा है। आप ट्रेड के पास मत जाइए, आप ट्रेड को आने दीजिए अपने पास और उसके अकॉर्डिंगली काम कीजिए। आज हमारा जो लॉस है वो 2700 का है। सिर्फ हमने आज अपना सतारह हज़ार का जो लॉस था वो लॉस था वो ही रिकवर किया और कुछ भी नहीं किया सेकंड ट्रेड में, थर्ड ट्रेड में, सॉरी। ओके, सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वो आप देख सकते हैं टेलीग्राम का, उस पर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। फ्री कॉल्स हैं हमारी, कोई चार्जेस नहीं है उसका, जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पज़ है। और जो दूसरी चीज़, हमारे चैनल को आप प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए ताकि हमें भी कॉन्फिडेंस आए और हम स्ट्रेटजी शेयर करें। जल्दी हम आपके लिए एक स्ट्रेटजी लेके आएंगे, price action strategy with one indicator, और वो आपकी ट्रेडिंग फॉर लिविंग के लिए अच्छी रहेगी। बेसिकली प्रॉब्लम यही है कि लोग ट्रेडिंग में आते तो हैं, लेकिन 95% लोग लॉस कर रहे हैं और 5% ही प्रॉफिट कर रहे हैं। जल्दी हम आपके साथ आर्टिकल भी शेयर करेंगे ये कि क्यों ऐसा होता है और कहाँ कहाँ कमियाँ रहती हैं और उसका क्या सॉल्यूशन है, क्योंकि कमियाँ तो सब बताते हैं लेकिन सॉल्यूशन कोई नहीं बताता। तो हम जल्दी उसकी चीज़ के लिए आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, हैप्पी ट्रेडिंग।